हेलो फ्रेंड्स मैं हूं मनोज आपका दोस्त और आज हम बनाएंगे चिकन लोली पॉप जो कि आप घर में भी बहुत ही असान तरीके से बना सकते हैं तो इसको बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए चिकन विंग्स और चिकन विंग्स को तोड़कर हम बनाएंगे चिकन लोली पॉप और यह हमारे चिकन लोली पॉप त्यार है अब इसको बनाने के लिए हमें चाहिए बैटर बैटर के लिए हमें चाहिए मैदा और कॉर्ण और इसमें डाल देंगे एक स्पून का डाल देंगे और एक स्पून इसमें डाल देंगे हम वाइट वेपर अब इसको हमचे तरीके से मिक्स कर देंगे आज हमारा मिक्स हो गया अब इसमें हम डाल देंगे पानी अब पानी को भी हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और ये हमारा बैटर त्यार हो रहा है और ये हमारा बैटर त्यार हो चुका है अब इसमें हम डाल देंगे चिकन लॉली पॉप और इसको अब धीमी आच में पकाएंगे जो कि हमारा तेल गर्म है अब इसको हम थोड़ी देर ऐसे पकने देंगे धीमी आच में और ये हमारे लॉली पॉप त्यार है अभी गोल्डन कलर आ गया है इनका बहुत ही अच्छा और इस तरक आप बनाएंगे सोस्प हा dab be Чॉस में दालें गविए सब से पहले दो टेबल स्पून ओ एल हरका गरम करेंगे इसको अ और अब इसमें डालेंगे हम चोप गार्लिक हो कि है हह Mm Arug ran यह कुलिक है और इसमें ओनिन डाल देंगे अब इसमें डालेंगे हम रेड यलो कैप्शिका तो त्याज थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा तो उसके बाद डालेंगे हम इसमें रेड यलो कैप्शिका और यह हमारा प्याई ब्राउन हो गया हमने डाल दी है रेड यलो कैप्शिका अब इसको थोड़ा सा टोस्ट करेंगे हम और इसमें अब डाल देंगे हम पानी दो लेडल पानी इसके डालेंगे और अब इसको धीमियाच में पुपाएंगे थोड़ी देर अब इसमें डाल देंगे हम नमक एक टेबल स्पून नमक कर डालेंगे और एक स्पून डालेंगे हम सीजवन सोस का और दो स्पून डालेंगे हम इसमें टमैटो सोस अब यह हमारी सोस त्यार है और इसमें हमने डाल दिये चिकन बिंक्स जो की चिकन लोली पॉप है तो अब यह हमारे चिकन लोली पॉप लगवग त्यार हो चुके हैं और इस तरह से हमारे चिकन लोली पॉप बिल्कुल ही त्यार हो चुके हैं अब इसमें हम डाल देंगे स्प्रिंग ओनियन जो की गार्निश के लिए होता है हलका सा डालेंगे स्प्रिंग ओनियन और यह हमारे खाने के लिए बिल्कुल त्यार है तो अब इसको हम डाल देंगे प्लेट में अब आज और यह लोली पॉप हमारे बिल्कुल भी त्यार हो चुके हैं और यह प्लेट में लग चुके हैं झाल यह प्लेट में विए प्लेट में लग चुके हैं झाल